देखने खबर जारखंड और मैं हूँ आपके साथ राजेश कुमार चारा घोटाले में सजायाफता आरजेरी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की तबियत में फिर से गिरावटा गई है राची के रिम्स के पेंग वार्ड में इलाजरत लालू यादव की किड्नी फंक्षन कभी भी बिगड सकता है लालू यादव का इलाज किल रहे डॉक्टरों का मानना है कि लालू की किड्नी 25 फिसदी ही काम कर रही है जिससे कभी भी इमर्जन्सी सिचुएशन क्रियेट हो सकती है इस रिपोर्ट में देखिए क्या बहूत बिमार हैं लालू यादव? क्या लालू की किड्नी 25 फिसदी ही काम कर रहा? क्यों डालिसिस की बात कर रहे हैं डॉक्टर? चारा घोटाला मामले में सजयाफता लालू यादव इंदिनो राची के रिम्स में इलाजरत हैं लालू यादव सालों से कई बिमारियों से जूज रहे हैं और अब जो खाबर आ रही है वो चिंता जनक है लालू प्रसाद का इलाज कर रहे मेडिसिन विभाग के डॉक्टर उमेश प्रसाद की माने तो लालू यादव बहुत बिमार है लालू प्रसाद के स्वास्त को लेकर कभी भी इमर्जेंसी सिचुएशन क्रियेट हो सकता है लालू की किड्नी 25 फिस्दी ही काम कर रहा है ऐसे में उन्हें डालीसिस की ज़रूरत पर सकती है डॉक्टर उमेश प्रसाद ने लालू की मेडिकल रिपोर्ट सिनियर ओफिसर को भेज दिया है शनिवार को डॉक्टर उमेश प्रसाद ने बताया कि लालू यादव बीमार है इमर्जेंसी सिच्वेशन क्रियेट हो सकता है बावजूद लालू यादव पेंग वार्ड में गया जीले के गुर्वा विधानसवा से आए रजडी विधायक विनाय यादव इसलामपूर से मलसी राजेश कुमार रोशन से मुलाकात की विनाय यादव और राजेश रोशन ने भी बताया कि लालू यादव की तवियत ठीक नहीं है वहीं सुबध कान सहाय ने भी लालू यादव से मुलाकात की उन्होंने भी बताया कि लालू की सेहद नासाज है लालु यादव एक अपना जीवट का बना हुआ विक्तित है कि कहा कि नहीं जो भी है तो हई है लेकिन हम ठीक है और हम अपिक्षा करते हैं कि जो भी रिक्वार्मेंट है भविस में बेल उगरा का वो पूरा हो जाएगा तो फिर लालु जी बाहर आएंगे पेंग वार्ड में लालु यादव से मिलकर लोटे सभी नेता लालु की सेहत को लेकर चिंतित है अब तो डॉक्टर ने भी अलर्ट कर दिया है दुआ कि जिये कि लालु जल्द ही स्वस्थ हो अभिशेक और मनी